जय श्री कृष्णा, राधे राधे। आप सभी का स्वागत है मेरे hema ke vrat katha upay चैनल में। दर्शकों, आज के इस वीडियो में हम आपको सकट चौथ यानी कि तिल चौथ भी उसको बोला जाता है, संकष्टी चतुर्थी भी उसको बोला जाता है और उस दिन आपको अपनी मनोकामना के लिए ये उपाय करना है। आपकी मनोकामना चाहे कितनी भी बड़ी हो, कितनी भी छोटी हो, कई सालों से पूरी नहीं हो पा रही है, तो आप सकट चौथ वाले दिन इस उपाय को करें, आपकी हर मनोकामना पूरी होगी। चैनल को सब्सक्राइब करें, साइड में ऑल को प्रेस करें मेरी इसी तरह की उपाय और कथा की वीडियो प्राप्त करने के लिए। सकट चौथ का व्रत माँ अपनी संतान की लंबी उम्र के लिए करती हैं, उनकी लंबी आयु के लिए करती हैं और जिस स्त्री के संतान नहीं हो पा रही है वह भी इस व्रत को कर सकती हैं, तो कुछ ही दिनों में संतान की प्राप्ति हो जाती है। सकट चौथ का जो व्रत है वो 29 जनवरी का है और उस दिन सोमवार पड़ रहा है, तो ये महासंयोग बन रहे हैं और उस दिन आप इस उपाय को करें। आपको क्या करना है, आपको देखो जब भी संकट चतुर्थी का यानी सकट चौथ का व्रत करते हैं तो आप जब भी पूजा करने बैठते हैं तो गणेश जी की पूजा इसमें की जाती है, शिव जी की पूजा की जाती है और सबसे पहले गणेश जी की पूजा आपको करनी है। अपनी पूजा जब आप कर रहे हो, अपनी पूजा करें और जो उपाय आपको करना है उसके लिए आपको क्या लेना है, आपको हरी दुर्वा लेनी है, ठीक है। आपको हरी दुर्वा की पांच गड्डियाँ ले लेनी है, यानी कि छोटी छोटी सी बना लेनी है आपको और उनको उनमें कलावा लपेट देना है पांचों में, ठीक है। अब आपको पांच तिलकुट जो आता है, तिलकुट आप घर पे बनाएं, पांच लड्डू उसके बना लीजिए या फिर आप गजक ले रहे हैं तो पांच जगह आप रख लीजिए, ठीक है। इनको रखें। इसके बाद आपको चौमुखी दीपक आपको जलाना है, आटे का दीपक या फिर मिट्टी का ले सकते हैं, लेकिन चौमुखी होना चाहिए। आप उसको जला लें। पहले आप अपनी पूजा करें, उस पर आप हरी दुर्वा चढ़ाएं गणेश जी को, गणेश जी इससे बहुत प्रसन्न होते हैं। पूजा करें और इसके बाद ये उपाय आपका करना है। पांच जो हरी दुर्वा लिए हैं और जो आपने मोदक जो लड्डू लिया है तिलकुट का, उनको एक एक करके भगवान गणेश जी के सामने पहले आपको रोल रोली से टीका लगाना है, इसके बाद चावल आपको चढ़ाने हैं और फिर ये एक एक करके पांच जगह गणेश जी के सामने रख देना है और चौमुखी दीपक आपको प्रज्वलित कर देना है। और इसके बाद ओम गंगणपते नमः आपको कम से कम इक्यावन बार इसको बोलना है, बैठ करके सिर ढक के और आसन लगा के आपको बैठना है। जब आप इसको गणेश जी के सामने समर्पित कर दें और आप चौमुखी दीपक जला लें और गंगणपते नमः, ओम गंगणपते नमः, ओम गंगणपते नमः मंत्र का जाप आपको इक्यावन कम बार कम से कम करना है। और आपको फिर इसके बाद अपनी मनोकामना तीन बार दोहरानी है। इस जाप को करने के बाद और ये सभी को चढ़ाने के बाद आपको तीन बार अपनी मनोकामना दोहरानी है और भगवान गणेश जी से मन ही मन अपनी मनोकामना बोलनी है।
इसके बाद आपको वह चीज़ें वहीं रखी रहने देनी है और शाम के टाइम उनको उठा करके आप अपने मंदिर में रख दीजिए। जो आपने तिलकुट लिया है उनका प्रसाद आप घर में दे दें और जो आपने हरी दुर्वा ली है उनको वहीं पे रखा रहने दें और उसके बाद वो आप अपनी तुलसी में रख दें। इसके बाद आपको क्या करना है, वो हरी दुर्वा आपको ले लेनी है और हरी दुर्वा को तुलसी में रखा रहने दें और दूसरे दिन उनको उठा करके और किसी लाल कपड़े में बांध करके और एक सिक्का साथ में लेकर के अपनी तिजोरी में रखें, गले में रखें। आप जहाँ भी जाएं उनको साथ थोड़ी सी हरी दुर्वा डाल करके अपने पर्स या किसी में भी आप ले जाएं, किसी भी कार्य के लिए जा रहे हैं, आपके सभी कार्य बनेंगे। आप जिस भी कार्य को आपको लग रहा है कि ये हो नहीं पा रहा है पूरा, तो वहाँ पे आप उसको साथ लेके जाएं, आपका हंड्रेड परसेंट कार्य बनेगा। तो ये छोटा सा उपाय आप कर लीजिए और कमेंट बॉक्स में ओम गंगणपते नमः आप अवश्य लिखें। भगवान गणेश जी आपकी हर मनोकामना पूरी करेंगे, हम भी यही कामना करते हैं। ओम गंगणपते नमः।